हाई गाईज अवर्म वेलकम तो स्काई इंस्टिटूट गैस मैं आज आपको रेडियो बटन सिखाने जा रहा हूं जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मैं रेडियो बटन और चैक बॉक्स की डेडिकेटड वीडियो बनाऊँगा तो मैं चैक बॉक्स की डेडिकेटड वीड होगा पहले हम लिखेंगे यहाँ पर जैंडर ठीक है मैं लिख लिए और उसके बाद यहाँ पर मैं लिखूंगा इंपूट टाइप किस टाइब कर बना रहे हैं हम पताए ना आपको रेडियो ठीक है तो मैं मैंने रेडियो लिख दिया है और इसे close कर दिया इसके सामने में पहली वाली जूदे तो मेel ठीक है कि इसे यह फीमेल ये लिए दिया होता है लेकिन आप देखने हम YOU अब यहां यहां के टोनों प्रिक हो रहा है जबकि ऐसा नहीं होना चाहिए कोई भी चीज फीमेल तो नहीं हो सकती यह इक चीज आ या तो यह यह तो उसके लिए क्या करते हम यहां पर इसे इंटर कनेक्टिट करते हैं, नेम से, नेम क्या, वो डेटावेस की टेबल, जिसमें एक वैल्यू जाएगी, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, जैंडर, ठीक है, और, कॉपी करा, और यहाँ पेस करा, ठीक है, नेम जैंडर, इससे कहा होगा, कि जो वैल्यू है, जो हम जो रेडियो बटन होते हैं, वो सिंगल सेलेक्शन के लिए यूज होते हैं, चैक बॉक्स जो है, वो मैल्यूटिबल सेलेक्शन के लिए, रेडियो बॉक्स वो सिंगल सेलेक्शन के लिए, कि आपको एक सिंगल वैल्यू सेलेक्शन करनी है, आपको बहुत सारे अप्शन द देता हूं तो वैल्यू यहां से जाएगी कहा पर जाएगी जेंडर वाली टेबल के अंदर सेफ करें हो गाईस कोई फरक नहीं पड़ेगा ठीक है यह देखिए कोई भी फरक नहीं पड़ेगा ठीक है गाईस तो समझ में आया रेडियो बॉक्स कैसे काम करते हैं क्यों यूज होते हैं लास्ट चीज में आपको बताना चाहूंगा जो कि आपकी कोडिंग को रिप्रेजेंट अच्छा करता है वो है आपका चैक्ड जैसे कि आप माल लीजिए आपका मेल डिफॉल्ट आना चाहिए अभी तो नहीं आएगा देखिए अभी तो नहीं आ रहा ना मैं कर र इसको मैं यहां से अटा कि फीमेल में लगा दो तो फीमेल भी सेलेक्टेड आएगा मैं सेफ करूँगा ठीक है रिफ्रेश करूँगा लुक अट देखिए तो यहां पर बाइड डिफॉल्ट सेलेक्टेड आगे हालाकि चेंज कर सकते हो डसन मैडर ठीक है बट यह एक एट इस्ट्रॉंग बाइड